हेलो फ्रेंट्स कैसे हैं आप सभी लोग आई होप आप सभी लोग ठीक होंगे दोस्तों जैसा कि आप जानते हैं कि आपके जो आसेंडमेंट की लाज्ट डेट है उसे एक्स्टेंड कर दिया गया है मैंने अपनी लाश्ट वीडियो में आपको बताया था कि अलग-लग रिज सेंटर ऐसे हैं जिनकी तरफ से अभी कोई गाइड्लाण नहीं जारी आरिक घया दोस्तों में पास स्टूडेंटिस का कमेंठ आता रहता है कि हमारे रिजिनल सेंटर ने जारी किये सबसे पहले हम बात करते हैं पटना रिजिनल सेंटर गी जैसा कि पटना रिजिनल सेंटर ने assignment को लेकर guideline जारी किये जैसा कि आप आप देख रहें last date for submission of assignment इसकी जो date 31 मही तक extend कर दे गई है आप 31 मही तक अपने assignment को submit कर सकते हैं दोस्तों इसके बात करें अगरतला रिजिनल सेंटर की तो अगरतला रिजिनल सेंटर ने भी अपने assignment को लेकर एक guideline जारी कर दी इसमें बताया गया है कि आपके जो assignment submission है उसकी जो last date उसे extend कर दिया गया है इसके बात करें बीजापूर रिजिनल सेंटर की तो बीजापूर रिजिनल सेंटर की तरफ से भी guideline जारी कर दी है assignment submission को लेकर जैसा कि यहाँ पर आप देख रहे हैं यहाँ पर लिखा हुआ है कि आपके जो assignment की last date है उसे 31 मही तक extend कर दिया गया है इसके बात करते हम हैदराबाद रिजिनल सेंटर की तो हैदराबाद रिजिनल सेंटर ने भी अपने assignment submission की जो last date है उसे 31 मही तक extend कर दिया गया है इसके बाद बात करते हैं हम जैपूर रिजिनल सेंटर की तो जैपूर रिजिनल सेंटर ने भी अपने assignment submission को लेकर new guideline जारी किये जिसमें बताया गया है कि आपके assignment जो 31 मही तक 31 मही तक आपकी जो assignment की last date है उसे extend कर दिया गया है तो दोस्तो हम कह सकते हैं लगबख सभी रिजिनल सेंटर ने जो अपने assignment submission को लेकर जो guideline जारी कर दी है कि assignment online submit होंगे या offline submit होंगे और आपके जो assignment की last date है उसे extend कर दिया गया 31 मही तक दोस्तो यदि अभी भी आपको कोई doubt है या फिर आपके रिजिनल सेंटर ने कोई guidelines नहीं जारी की है या आपको नहीं पता है तो आप मुझे Instagram या Telegram पे message करके ये guidelines पा सकते हैं कि आपके रिजिनल सेंटर ने कौन सी guidelines जारी की है online assignment submit करने आपको या offline submit करने दोस्तो आप मुझे message करके अपना answer ले सकते हैं या फिर मुझे comment box पे comment करके भी आप अपना answer ले सकते हैं दोस्तो ये थी अलग अलग रिजिनल सेंटर की तरफ से guidelines की assignment जो है उसकी last date 31 माई तक extend कर दी गई है इसके बाद बात करते हम आपके result को लेकर दोस्तो जैसा कि आप जानते हैं कि आपका जो last result का update है वो 13 अपरेल तक यहां पे 100 हो रहा है आपका जो last result का update है वो 13 अपरेल तक यहां पे 100 हो रहा है इसके बाद result का कोई भी new update नहीं आया है बहुत सारे student का कहना है कि हमारा जो result है वो कब तक आएगा फरवरी 2021 का result है वो कब तक आएगा जो new update है result का वो कब तक आएगा दोस्तों जैसा आपको पता है कि 14 अपरेल से lockdown लग गया था इस कारण से जितने भी regional center है वो सभी बंद चल रहे हैं तो regional center बंद होंगे ने के कारण आपका जो new update है result का वो अभी तक अपडेट नहीं किया गया है और जैसा कि आपको पता है कि आपको पता है आपके जितने भी regional center अभी वो close है जैसा कि नया circular आया था जैसा कि आप देखते हैं यह आपे दोस्तों जैसा कि आप देख रहे हैं 28 अपरेल को यह circular जारी किया गया था जिसमें बताया गया है कि आपके जितने भी regional office है regional center है वो 29 13 अप्रेल से लेकर 3 महीं तक बंद रहेंगे तो सबस्तों हम कह सकते हैं आपका जो रिजल्ट का निव अपडेट फ़ोफ नहीं आए और दोस्तों जैसा कि आप देख रहे हैं इस से पहले वी 24 तारीक को न्यू अपडेट यहाँ पे दे दिया गया आपके जो रिजिनल ऑफिस और रिजिनल सेंटर है वो 28 तारीक को यहाँ पे सर्कुलर जारी किया गया 29 ते लेके 3 महीं तक दुबारा से आपके जितने भी रिजिनल सेंटर हैं वो बंद रहेंगों इस वजह से आपके जितने भी assignment submission को लेकर guidelines है वो बहुत सा original center है अभी कुछ-कुछ original center है जिनोंने अभी guidelines जारी नहीं की और लगबख सभी original center ने assignment को लेकर अपनी guidelines जारी कर दी है कि assignments जो है वो online, offline submit होंगे कैसे submit होंगे और जो date है उसे भी extend कर दे 31 मही तक तो दोस्तों धीरे-धीरे लगबख सभी original center ये guidelines जारी कर देंगे और आपका result का update है वो भी धीरे-धीरे आजाएगा आपको घबराने की बिल्कुल भी आशकता नहीं है आप आराम से अपने assignment बना सकते हैं और जिनका result नहीं है तो उन्हें चिंदा करने की बिल्कुल आशकता नहीं आपका result का नया update जो है तो दोस्तो यह थी आज की वीडियो दोस्तो यहति अपको कोई doubt है वीडियो से related या फिर आपको अपने assignment कैसे बनाने या फिर आपको assignment online submit करने, offline submit करने आपके assignment को लेकर आपके रिजिनल सेंटर ने अभी गाइडलेंज नहीं जारी किये तो ये सारे डाउट आप मुझे इंस्ट्राग्राम, टेलीग्राम पे मैसेज करके अपना डाउट क्लियर कर सकते हैं धन्यवाद